रोपड कुराली में सेना के एक हेलिकोप्टर में गुरुवार सुभे कोई तकनीकी खराबी आ गई जिससे पालिट ने बड़ी सू समझ के बाद सुरक्षित लैंड कराया है यह हेलिकोप्टर रोपड जिले के कुराली इलाके में स्थित गाउं बनमाजरा के एक खेत में उतारा गया है गनीमत रही कि किसी भी तरह करा कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है इस लैंडिंग को सेना के अधिकारी ट्रेनिंग का हिस्सा बता रही है गटना सुभे करीब 10 बजे की है जब गाउं बनमाजरा के खेतों में अचानक एक हेलिकोप्टर उदरता दिखाई दिया किसी अन्होनी की अशंका के चलते खेतों में लोगों की भीट जुटना शुरू हो गई लेकिन गनीमत रही कि ऐसा खुश नहीं हुआ पता चला है कि सेना के एक हेलिकोप्टर ने तीन अफसरों को लेकर पटियाला से पठान कोट के लिए उडान भरी जब यहां रोपड के कुराली इलाके से गुजर रहा था तो अचानक इसमें कोई तकनिकी खराब भी आ गई इसके बाद पाइलेट ने सूज बूच का परीचे देते हुए हेलिकोप्टर को सुरक्षी ढंग से एमर्जनसी लैंड करवाया उदर सूचना पाकरस्थानिये पुलिस भी घटना स्तल पर पहुँच गई इस बारे में जादा जानकारी देते हुए रोपड के डियस पी रवी कुमार ने मताया कि उन्हें किसी तकनिकी खराबे के चलते एक आर्मी हेलिकोप्टर की एमर्जनसी लैंडिंग की सूचना मिली थी हालाकि इसमें सवार सैन्य अधिकारियों का कहना है कि यह एक ट्रेनिंग का जरूरी हिसा है वहीं दूसरी और मदद के लिए दूसरा हेलिकोप्टर भी मंगवाया किया है जो यहाँ पहुच चुका है ऐसे ही लेटेस को बहें पाने के लिए बैल आइकन को ख्लिक कर हमारी चैनल को लाइव शेर और सब्सक्राइब करें घन्ने वाल